नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का अपने इस चैनल स्पिरिचुल ट्री में दोस्तों आज के इस वीडियो में कुछ बड़ी ही ज़्यादा खास जानकारी के बारे में हम आपको बताएंगे और कुछ ऐसे व्रिक्षों के बारे में बताएंगे जिनको अगर चुआ जाये खास करकी कुछ खास नक्षत्रों में और कुछ खास दिनों पर तो उन व्रिक्षों को चुकर जो भी मनोकामना बोली जाती है वे तुरंत पूरी हो जाती है वैसे तो इस दुनिया में जितने भी पेड़ पोधे विरिक्ष आदी वगहरा होते हैं सभी अपने आप में खास होते हैं लेकिन काफी लोगों को नक्षत्रों के बारे में पता नहीं होता है कि कौन से नक्षत्र में कौन से विरिक्ष को छूने पर कौन सा योग बनता है और नक्षत्र आदी वगहरा को देखा जाता है ठीक इसी प्रकार कुछ नक्षत्र ऐसे होते हैं कुछ दिधी ऐसी होते हैं और कुछ दिन भी ऐसे होते हैं जो पेहद खास विशेश और सिद्ध होते हैं तो कुछ ऐसे ही योग और कुछ ऐसे ही नक्षत्रों के बारे में हम आपक हर हर महादेव वश्य ही लिखते हैं जिससे भगवान शिव की किरपा पर हमेशा बनी रहे इस दुनिया में जितने भी लोग होते हैं वैं सबी केवल यही चाहते हैं कि उनके जीवन में धन की जो समस्यां चल रही हैं और जिसके कारण उन्हें घर चलाने में और बाकी चीजे करने में दिक्कत पड़ती है तो ऐसे में उनकी धन की परिशानी दूर हो जाए हर कोई केवल यही चाहता है कि उसके जीवन में कभी भी उसे धन की परिशानी का सामना ना करना पड़े तो दोस्तों आपको बता दें कि अगर शिव योग में इस ज्यानकारी को बिल्कुल ध अगर आप छोड़ देते हैं तो फिर प्रयोक का कोई भी लाब नहीं हो पाता है इसलिए ज्यानकारी को बिल्कुल ध्यान से सुनते रहें अगर शिव योग में बर्गद विर्क्ष की जड़ को छूते हुए संजीवनी मंतर का 108 बार जाप करके कोई भी मनोकामना को बोला जाता है तो इससे शीगर अती शीगर वह मनोकामना तुरंत पूरी होने के लिए शुरू हो जाती है जैसे कि अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में धन की समस्याइं दूर हो जाएं तो इस प्रकार आपको नहीं बोलना है कि धन की समस्याइं दूर हो जाएं बलकि इस बोलना है कि जिस चीज में आप काम करते हैं वहां मुझे प्रमोशन मिल जाए या जिन लोगों को नोकरी की प्राप्ति नहीं हो पाती है तो ऐसे नहीं बोलना है कि धन की प्राप्ति हो जाए तो जिस भी चीज में आप कारे करते हैं और आपको पता है कि वहीं से आपको धन आ सकता है तो उसी चीज़ को सही करने के लिए आपको मनोकामना बोलनी है इस प्रकार अगर शिवयोग में बरगत व्रिक्ष की जड़ पर कच्चे दूद में केसर डाल कर अगर धारा बहाई जाय और फिर उस जड़ को पकड़ कर संजीवनी मंतर यानि के ओम हरोम जूम सहा न नए साल के पहले दिन ही बन रहा है लेकिन ये ब्रहम मूरत में बन रहा है यानि के सुबह बन रहा है तो अगर आप सुबह उठ सकते हैं तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है नए साल के पहले दिन इस प्रयोग को अवश्य ही करके आए जो आपके घर के आसपास बरगत व कर्शन होता है खास करकि मनिपूर चक्र से जुड़ी हुई जितनी भी चीज़े होती हैं जैसे अगर किसी विक्ति को धन की बहुती ज़्यादा समस्याइं घेरती हो उसने अपने जीवन में बहुती ज़्यादा मेहनत भी करी हो लेकिन मेहनत के अनुसार उसे सुख की जोर होता है और यह जितनी भी सारी चीज़े होती हैं यानि कि जितनी सांसारिक चीज़े होती हैं जिसमें आप चाहते हैं कि सामने वाला आपके लिए कारे करे और आपके वश में रहे क्योंकि कुछ लोगों के कारे ऐसे होते हैं कि दूसरों पर ही निर्बर होते हैं दूसरा हर एक महीने में निश्चिती आते हैं तो किसी भी महीने में आप उस कलेंडर में देख सकते हैं जिसमें संपूर्ण जानकारी होती है तिती होती है नक्षत्र आदी वगेरा भी होते हैं तो उसी कलेंडर में आप ये भी देख सकते हैं कि नक्षत्र ये योग उस दिन कौन सा ह तो इस प्रकार नक्षत्र को देखकर स्वाती नक्षत्र हर एक महीने में आता है तो अगर स्वाती नक्षत्र में अश्वगंधा के पोधे की जड़ को निकाल कर अगर इसे किसी भी व्यक्ति को चांदी के ताबीज में भर कर पहना दिये जाए तो इससे उस व्यक्ति की कभी भी हार नहीं होती है जितने भी चीजे वह करता है या आगे बढ़ना चाहता है या अपने जीवन में जो भी काम्याबी सफलता वह पाना चाहता है वह निश्ची थी उसकी पूरी होती है लेकिन आपको बता दें कि स्वाती नक्षत्र में अश्वगंधा के पौदे की जड़ को निकाल कर इस जड़ को अगर महाकाली मंतर से एक लाग मंतरों से जाब करके अगर इस जड़ को सिद्ध कर दिया जाए तो इस सीधा महाकाली का ही स्वरूप मानी जाती है इसलिए यही वज़ा रहती है कि इस जड़ को अगर स्वाती नक्षत्र में निकाल कर महाकाली मंत के साथ महाकाली की शक्तियां विराजमान होती हैं ऐसे विक्ति के अंदर शम्मोहन आकर्शन वशिकरन तीनों ही वास करता है और वächst जिसे चाहे अपने वश में बड़ी आसानी से कर सकता है क्योंकि महाकाली की साधना से और ये शक्ती से हर एक शेत्र में सफलता प्राप्त होती है यही وجہ है कि इस अश्वगंदा के पौधे की जड़ को सुवाती नक्षत्र में निकालना काफी जादा लाबदायक और फलदायक सिध्ध होता है तो जिस प्रकार हमने आपको बताया है उसी प्रकार महाकाली मंत्र से आप सिद्ध करके इसे पहन सकते हैं और मंत्र इस प्रकार है ओम क्रीम कालिकाय नम्हा यह महाकाली का मूल मंत्र है इसी मंत्र का जाब करने से 51 माला स्वाती नक्षतर में अश्वगंदा के पोदे की जड़ को सिद्ध करके अगर कोई व्यक्ति चांदी के तावीज में भरकर इसे पहन ले तो इससे काफ़ी ज़ादा शक्तियों की और सफलताओ की प्राप्ति तो उसे होई जाती है बलकि धन की भी कभी भी उसके जीवन में समस्या नहीं हो सकती हैं। अगर कोई विक्ति कर्ज की समस्या में बहुत ज़्यादा पीडित रहता हो और कर्ज के वजह से उसके जीवन में बहुत ज़्यादा उतल पुतल या परेशानी बढ़ गई हो तो ऐसा विक्ति इस प्रयोग को करके अगर अश्वगंधा के पोधे की जड़ को पहन ले तो इस से उसके कर्ज समाप्ति के पूरे-पूरे योग मात्र छे महीने में ही बन जाते हैं और वे हर प्रकार के कर्ज से मुक्ति प्राप्त कर सकता है तो इस प्रकार जैसे हमने आपको बताया है इसी प्रकार आप भी कर सकते हैं या हमसे भी हमारी स्थान से इसे मंगवा सकते हैं ठीक इसी प्रकार पुष्य नक्षत्र भी होता है, अगर पुष्य नक्षत्र में पीपल विरिक्ष की जड़ को निकाल कर घर्व के पूर्व कोने में अगर इसे दबा दिया जाए, यानि के पूर्व दिशा में जो घर का पूर्व कोना है, पूर्व वाली दिवार है, अगर उसी से सटा कर पीपल विर्ख्ष की जड़ को दबा दिया जाये तो इससे तुरंत पित्र बंधन खुल जाता है काफी लोगों के जीवन में पित्र बंधन होता है पित्रों की समस्याइं होती है पित्र प्रसर नहीं होते हैं तो उस घर में कभी भी एकता नहीं रह पाती है व कि जो नीचे जो मिट्टी है जिस मिट्टी पर जिस जमीन पर वह दिवार खड़ी है उसी दिवार से लगा कर इस जड़ को बस दबा देना है ऐसा करने से वह गर पित्र दोश से मुक्त हो जाता है यह इतना आसान सा है कि इसके बाद पित्रों की पूजा करवाने की भी शनक्षतर में निकालेंगे ये आपको ऐसे ही नहीं दबानी हैं बलकि एक लाख मंत्र यानि के भगवान वासुदेव के एक लाख मंत्र का जाप इस जड़ पर आपको कर लेना है भगवान विश्णु को महा पितर कहा जाता है जिन लोगों को अपने पितरों के नाम आदी व मात्र से वह गर बिलकुल पितरों दोश से मुक्त हो जाता है बाकि बहुत सारे व्रिक्षों के बारे में आने वाले वीडियो इसमें हम निश्चिती बताएंगे इसलिए चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करके बैल बटन अवश्य दबा कर रखें जिससे जब भी वीडिय आती है तो आपको समय पर मिला करें इस जानकारी को दूसरे लोगों के साथ भी अवश्य शेयर कर दें जिससे सभी लोग इस जानकारी का लाब उठा सकें और अपने जीवन में आगे बढ़ सकें धन्यवाद ओम नमस्शिवाय हर हर महादेव